जब भी हम किसी कॉलेज में एडमिशन लेते हैं तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि उस कॉलेज में NAAC की क्या Grade है, ए Grade है, बी Grade है, ए प्लस प्लस Grade है। तो ये एडमिशन लेने पर बड़ा एक रोल प्ले करता है NAAC किसी भी यूनिवर्सिटी में। तो आज हम इसी विषय में चर्चा करने वाले हैं कि NAAC kya hota hai और NAAC का रोल क्या होता है किसी भी एजुकेशन सिस्टम में। सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है GauraV Verma और फिर से मैं आपका अपने यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत करता हूं। आज हमारे साथ जो स्पेशल गेस्ट है, हमारे जो एक्सपर्ट हैं, जो NAAC विषय पर बात करेंगे, वो हैं डॉक्टर आलोक सागर गौतम सर, जो सीनियर असिस्टेंट प्रोफेसर हैं डिपार्टमेंट ऑफ फिज़िक्स और साथ ही वो असिस्टेंट डायरेक्टर भी हैं इंटरनल क्वालिटी एश्योरेंस सेल के हेमवती नंदन बहुगुणा गढ़वाल विश्वविद्यालय में। तो सर, मैं आपका स्वागत करता हूं और अभिनंदन करता हूं कि आपने अपना कीमती समय दिया इस NAAC वाले टॉपिक पर बात करने के लिए।
धन्यवाद गौरव। मैं Proudly GauraV के जितने भी दर्शक हैं उन सभी को मेरा बहुत बहुत नमस्कार। और मैं गौरव आपको बधाई देना चाहता हूं कि आप शिक्षा जगत में जिस तरीके से आप सामाजिक पहलुओं को लगातार लेके आते हैं अपने चैनल के माध्यम से, और ये एक जन जागृति का अभियान आप जिस तरीके चला रहे हैं यूट्यूब के माध्यम से, आप बधाई के पात्र हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।
आपका भी धन्यवाद सर, आप पिछली वीडियो में भी हमसे जुड़े थे और ये हमारे हम ये दूसरा वीडियो साथ में कर रहे हैं। तो सर, जब हम NAAC की बात करते हैं तो सबसे पहला सवाल यही आम जन में आता है कि ये NAAC होता क्या है। तो सर थोड़ा इस विषय में बताएं हमें।
हाँ, एक्चुअली NAAC अगर आप देखेंगे N double A C NAAC बोला जाता है, National Assessment and Accreditation Council, राष्ट्रीय मूल्यांकन एंड प्रत्यायन परिषद, NAAC की को NAAC है ये।
जी। जी सर।
और NAAC एक संस्था है जो जितने भी एकेडमिक कॉलेज हैं, जितने भी शैक्षणिक कॉलेज हैं, जिन और उन कॉलेजेस को, उन यूनिवर्सिटीज़ को, उन शैक्षणिक संस्थानों को जो गवर्नमेंट से फंड लेते हैं, वो NAAC जो है वहाँ पर उनका मूल्यांकन करता है और प्रत्यायन करता है कि किस तरीके से वो जो है फ्यूचर में फंड ले पाएंगे या नहीं ले पाएंगे। तो NAAC हर एक कॉलेज के लिए, हर एक यूनिवर्सिटी के लिए कराना कंपलसरी हो जाता है as per the guidelines of UGC and MHRD, Ministry of Education.
तो सर, जैसा आपने बताया कि जो केवल फंड ले रहे हैं वही वही NAAC होता है, जो प्राइवेट इंस्टीट्यूशन है वो भी NAAC करवाते हैं।
आप किसी तरीके से मान्यता जैसे होती है सब, क्योंकि मैं कह रहा हूँ कि राष्ट्रीय मूल्यांकन एंड प्रत्यायन परिषद, तो प्रत्यायन मतलब वहाँ पर आपको मान्यता भी मिलनी है, तो मूल्यांकन आपका होना है, फिर मान्यता मिलनी है।
जी सर। जी।
अगर आपको किस कोई भी शैक्षणिक संस्थान चलाना है तो वो NAAC NAAC आपको करवाना ही होगा।
जी।
तो NAAC में क्या होता है कि आपका मूल्यांकन होगा और मूल्यांकन के द्वारा जो है आपको मान्यता मिलती है। तो मान्यता तभी मिलेगी जब आपके पास NAAC का कोई Grade होगा।
जी। आ, सर, मेनली जो ये NAAC है ये एजुकेशन सेक्टर पर काम करती है, तो एज क्या रोल होता है NAAC का एजुकेशन सेक्टर में?
एक्चुअली क्या है कि NAAC NAAC के जितने भी क्राइटेरिया, सेवन क्राइटेरियाज हैं, अगर कोई भी कॉलेज या यूनिवर्सिटी NAAC कराना चाहती है तो NAAC के जो साइट है वहाँ पर जाकर के वो पहले अप्रोच करेंगी कि हमें अपने कॉलेज को NAAC कराना, अपनी यूनिवर्सिटी को NAAC कराना है। और उसमें जितने भी सेवन फैक्टर्स हैं, सेवन फैक्टर्स में चाहे टीचिंग है, चाहे आपका आ, किस तरीके का प्रोग्राम आउटकम्स हैं, चाहे किस तरीके का कोर्स आउटकम्स हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर किस तरीके का है, स्टूडेंट फैसिलिटी किस कैसी है, फीडबैक मिलता है स्टूडेंट से, टीचर से फीडबैक मिलता है, पेरेंट्स से फीडबैक मिलता है, इन सारे सभी चीज़ों को मिश्रण करते हुए जो है किसी पर्टिकुलर शैक्षणिक संस्थान के बारे में पता चलता है कि वो किस Grade का कॉलेज है, किस Grade की यूनिवर्सिटी है।
जी सर। सर हम जैसे देखते हैं जब किसी यूनिवर्सिटी की हम बात करते हैं तो किसी यूनिवर्सिटी को बी Grade मिला होता है, किसी को ए प्लस प्लस मिला होता है, किसी को ए मिला होता है, तो ये किस आधार पर Grade डिवाइड होते हैं?
एक्चुअली जैसे मैंने बताया कि जो NAAC के द्वारा सेविंग क्राइटेरियाज है उसमें आपका जो सेविंग क्राइटेरियाज में अगर आप बात करेंगे टीचिंग का, तो सबसे पहले आपका ये कि किस तरीके का प्रोग्राम आउटकम्स आपके यहाँ है, कोर्स आउटकम्स क्या है आपके विश्वविद्यालय में, आपके कॉलेज में।
जी। जी।
हम प्रोग्राम तो चला रहे हैं लेकिन प्रोग्राम का आउटकम क्या है, लर्निंग आउटकम क्या है, कोर्स आउटकम क्या है, वो शायद पता नहीं रहता है। तो जनरली जो कॉलेज, जो यूनिवर्सिटी इस तरीके से अपने प्रोग्राम को डिसाइड करते हैं कि हमारा कोई भी स्टूडेंट इस प्रोग्राम को पढ़ करके, इस कोर्स को पढ़ करके कहीं पर भी benefit होगा, उसकी जॉब की एम्प्लॉयबिलिटी उसकी बढ़ेगी, तो वो उस तरीके से फैक्टर्स सारे उस उस मतलब क्राइटेरिया वन में आते हैं। क्राइटेरिया टू में हमारा जो है, हम टीचर्स के साथ किस तरीके का स्टूडेंट से रेशियो कितना है, कहीं पर नंबर ऑफ स्टूडेंट ज़्यादा है, टीचर्स कम है, क्या क्या वहाँ की स्ट्रेंथ क्या है, वो सब पता चलता है।
जी।
तीसरा जो क्राइटेरिया हमारा होता है रिसर्च, इनोवेशन एंड एक्सटेंशन का होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है कि जो भी फैकल्टी है किसी भी कॉलेज यूनिवर्सिटी की, कितने नंबर ऑफ पब्लिकेशन, कितने रिसर्च पेपर, कितने बुक चैप्टर, कितने पेटेंट्स, कितने फैकल्टीज़ दूसरी यूनिवर्सिटीज़ में को दूसरे शैक्षणिक संस्थानों में कॉन्फ्रेंस अटेंड करने गए, कितनी यूनिवर्सिटी, कितने आ, हमारे से फैकल्टी को विश्वविद्यालय द्वारा फंड दिया गया, उनके द्वारा टी ए डी ए दिया गया है।
जी।
ये सारी चीज़ों को हमारा जो फोर्थ जो मतलब क्राइटेरिया है वो है कि कितना फंड जनरेट हुआ, कितना फंड हमने एक्सपेंड किया।
जी।
अब आप देखेंगे कि जो लाइब्रेरी है, लाइब्रेरी में ई लाइब्रेरी करके है, उसमें जितने भी सॉफ्टवेयर्स हैं क्या वो हमारे विश्वविद्यालय में है या नहीं है, ये सारे जो आ, फिर फिफ्थ में हम आ जाते हैं।
जी।
फिफ्थ में हम हमारे पास हम क्या बेनिफिट्स देते हैं थ्रू स्कॉलरशिप, वो सारी चीज़ें हैं। सिक्स में हमारे पास बेस्ट प्रैक्टिसेस क्या है, और सेवेंथ में हमारे पास क्या है कि इंफ्रास्ट्रक्चर किस तरीके का आप डेवलप कर रहे हैं, आपको किस तरीके का इंफ्रास्ट्रक्चर है। तो इन सेवन क्राइटेरियाज में जो है जब भी हम बात करते हैं किसी भी कॉलेज की, यूनिवर्सिटी की, तो वो NAAC जो है इन सेवन क्राइटेरियाज पर आप कम से कम मुझे लगता है कि अराउंड सेवन हंड्रेड क्वेश्चंस होते हैं।
जी।
उन सेवन हंड्रेड क्वेश्चंस में जो है हर एक क्राइटेरिया वन का थ्री हंड्रेड मार्क्स, फोर टू का टू फिफ्टी मार्क्स, हर एक का टोटल मार्क्स रहता है।
NAAC का एक मतलब क्राइटेरिया रहता है कि एक से लेकर के चार तक जो है अगर आपका वो पूरा डिवीजन करते हैं, एक से लेकर दो तक कोई यूनिवर्सिटी किसी Grade में आती है तो वो जो है बिल्कुल आ, कहा जाए कि डी Grade की यूनिवर्सिटी है। फिर बी से आ, आ, दो से लेकर के तीन तक आपका जो है सी आ, सी और वी तक बी की जाता है, और ए प्लस प्लस अगर आपका फोर के आसपास थ्री पॉइंट फाइव टू फोर जो अगर नंबर आता है तो एक पूरा एक, एक कैलकुलेशन है, उस कैलकुलेशन में पॉइंट्स जिस तरीके से मिलते हैं और वो उसी तरीके से जो है उस यूनिवर्सिटी का जो Grade है वो डिसाइड होता है।
जी। सर जैसे कोई अगर पीएचडी स्कॉलर किसी सेमिनार में जा रहा है तो वो भी इंक्लूड होता है इसमें?
यस, सारे, क्योंकि ये डिपार्टमेंटल हर एक, क्योंकि जो डाटा जो रहता है जैसे कहते हैं सेल्फ स्टडी रिपोर्ट, वो सेल्फ स्टडी रिपोर्ट जो है वो ये पूरे डिपार्टमेंट वाइज होती है और उसमें हम सबका डाटा उसमें इन्वॉल्व करते हैं, क्योंकि अगर इस स्कॉलर है वो किसी फैकल्टी से जुड़ा हुआ है तो वो जब भी पेपर कहीं प्रेजेंट करने जाएगा तो ऑब्वियस उसकी एब्स्ट्रैक्ट में उसके हर जगह जो है उसके को सुपरवाइजर सुपरवाइजर का नाम होगा, तो इसलिए जो है वो पेपर सारे काउंट होते हैं।
जी सर। जी सर।
इसलिए कहा जाता है कि रिसर्च एक्सटेंशन जो है वो सबसे बड़ा मार्क्स का रहता है और उसमें 250 मार्क्स का जो रहता है, तो जिसने अगर सारे क्राइटेरियाज उनके सारे पॉइंट्स को कवर कर लिया तो 250 मार्क्स उनके आ जाएंगे जो है।
जी।
तो इस तरीके से हम लोग जो है देखते हैं कि सेवन क्राइटेरियाज में जो है जो यूनिवर्सिटी जो कॉलेज परफॉर्म करते हैं उनको उसी के अकॉर्डिंग जो Grade दिया जाता है।
जी। तो ऐसा कह सकते हैं कि एक आम स्टूडेंट से लेके एक पूरा जो ऊपर तक पूरी इंस्टीट्यूशनल पैनल है या टीचर है, सबका रोल होता रहता है उसमें।
यस, NAAC में आ, एक स्टूडेंट से लेकर के एक नॉन टीचिंग, टीचिंग, हर किसी का रोल रहता है, क्योंकि उसमें डाटा इस तरीके का है।
जी।
NAAC ने अपना जो फॉर्मेट इस तरीके से तैयार किया है कि मेरा जो इतना ऑब्जर्वेशन है कि एक भी चीज़ कहीं भी नहीं छूटती है।
जी।
वो क्रिटिकल एनालिसिस पूछ लेते हैं आपसे, घुमा फिरा के पूछ लेंगे कि आपने ठीक है आपने फंड दिया, और हर एक चीज़ का प्रूफ मांगते हैं। जो सेल्फ स्टडी रिपोर्ट है उसमें एक एक फैकल्टी का कितना पब्लिकेशन है, उसने कहाँ पर आ, कोई फेलोशिप उसको मिली है, सारी चीज़ों का उसको प्रूफ देना पड़ता है, जिस और वो हम एसएसआर में सबमिट करते हैं।
जी।
तो NAAC NAAC में जो भी डाटा हम प्रोड्यूस करते हैं, जो भी डाटा हम सबमिट करते हैं, उसकी एक एक कॉपी जो है वो हम ज़रूर NAAC को भेजते हैं, उसका वेरिफिकेशन होता है।
जी। जी। अ, तो सर इसी सवाल में से एक सवाल ये है कि जब वो आ, आपका मतलब वो ले रहे होते हैं, आते हैं वो NAAC के असेसमेंट के लिए, तो उस पैनल पे बैठता कौन है?
हाँ, एक्चुअली क्या होता है कि ये NAAC जो संस्था है ये बेंगलुरु में है और यूजीसी द्वारा ये गवर्न होती है, और उसमें जो सेल्फ स्टडी रिपोर्ट है, मैं इसमें दो दो तीन स्टेप्स मैं बता देता हूँ।
जी। जी।
किसी भी यूनिवर्सिटी के लिए, जैसे सपोज ये A Q R annual quality assurance report A Q R हो गया, फिर आई आई क्यू हो गया, institutional information quality assurance I I I Q A हो गया, फिर सेल्फ स्टडी रिपोर्ट हो गया, तो एस एस आर।
ji.
तो ये सब स्टेप्स हैं ये। और इसमें जब seventy percent we can say seventy percent जो है इंफॉर्मेशन वो हमको थ्रू एस एस आर वो ऑलरेडी कलेक्ट करवा लेते हैं NAAC के पोर्टल से।
जी।
अब सेवेंटी परसेंट डाटा आपका चला गया, थर्टी परसेंट में वो आपका विजिट एक्सपर्ट्स होते हैं, वो ऑल ओवर इंडिया कहीं किसी भी यूनिवर्सिटी कॉलेज कहीं से कहीं से भी हो सकते हैं, वो एक्सपर्ट होते हैं अपने अपने फील्ड के, वाइस चांसलर हो सकते हैं, और वो NAAC ही नॉमिनेट करती है उनको, जिनका किसी को कोई पता नहीं रहता है।
जी। जी सर। अ, सर जैसे जो बड़े बड़े इंस्टीट्यूशन है हमारे भारत के, आईआईटी हो गया, एनआईटी हो गया, तो क्या इसमें भी NAAC का एक रोल रहता है?
हाँ, मतलब जो भी अगर, क्योंकि आईआईटीज़ और एनआईटीज़ जितने भी एकेडमिक इंस्टीट्यूशंस हैं वो अगर यूजीसी से मान्यता ले उनको अगर मिलती है, क्योंकि यहाँ पर मान्यता का भी सवाल है, फंड का तो सवाल है ही है, उनको जो है उनका मूल्यांकन और उनकी मान्यता, अगर कोई भी शैक्षणिक संस्थान जिसकी मान्यता यूजीसी से चलती है उसको NAAC कराना जरूरी है, कोई भी सही।
जी। जी। हम्म। जी। हम्म। जी सर। आ, सर जैसे जो ये NAAC एक्रेडिटेशन होता है तो इसमें कॉलेज को क्या benefit मिलता है?
हाँ, देखिए NAAC जब आता है, NAAC NAAC की टीम आती है, फिर आपका असेसमेंट होता है, फिर आपको Grade मिलता है, और Grade सपोज आपको ए प्लस प्लस मिल गया तो ऑब्वियस है कि आपका जो कॉलेज है, आप देखिएगा जनरली जितने भी कॉलेजेस रहते हैं, जितनी यूनिवर्सिटी रहती हैं, वो NAAC A plus plus grade इस तरीके से लिखा रहता है।
जी सर। जी।
तो उन यूनिवर्सिटीज़ के लिए, उन कॉलेजेस के लिए, उन शैक्षणिक संस्थानों के लिए जहाँ पर ग्रेडिंग बहुत अच्छी होती है, वहाँ पर यूजीसी द्वारा फंडिंग सपोर्ट बहुत ज़्यादा होती है। किसी तरीके का रिक्वायरमेंट्स उस कॉलेज के द्वारा होने पर वो ए प्लस प्लस जो है वो बहुत मैटर करता है, क्योंकि वो ए Grade अच्छा होगा तो जो फाइनेंशियल सपोर्ट है, जो वित्तीय सहायता है, वो बहुत ज़्यादा होती है।
जी।
जितनी सुविधाएं हैं, जो सुविधाएं suppose all over India government of India की तरफ से कुछ भी अगर स्कीम्स लॉन्च होती हैं तो वो उन्हीं जो सिलेक्टेड कॉलेजेज हैं जहाँ पर Grade अच्छे हैं उनके लिए वो अप्रोच की जाती है कि आप लोग अपने यहाँ चलाइए। तो NAAC का एक बहुत बड़ा रोल है शैक्षणिक संस्थानों में, जो भी शिक्षा के इम्प्रूवमेंट के लिए इन सब चीज़ों का होना बहुत ज़रूरी है।
हाँ सर, जो आज का जो सर स्टूडेंट है वो काफ़ी अवेयर है किसी भी कॉलेज की जो Grade होता है उसको लेकर। आ, तो सर एक जो स्टूडेंट है उसे किस तरह का benefit मिलेगा NAAC के अच्छे Grade होने से?
देखिए NAAC का अगर Grade, जैसे मैंने बताया कि NAAC के पास सेवन क्राइटेरिया है और सेवन क्राइटेरिया में जो है आपको research, extension, laboratory facilities, fellowship, ये सारे फैक्टर्स उसमें इन्वॉल्व हैं।
जी सर।
तो अगर NAAC का Grade अगर अच्छा है, it means that university adopt कर रही है वो सारी क्राइटेरियाज को, सेवन क्राइटेरियाज को फॉलो कर रही है, जिसमें आपका स्टूडेंट्स बेनिफिट्स भी आता है।
जी सर।
स्टूडेंट्स का ऑलराउंड डेवलपमेंट कैसा है आपका, कि वो स्पोर्ट्स का कितना है, एनसीसी है, एनएसएस है, इन सब में कितना पार्टिसिपेशन होता है उस यूनिवर्सिटी का जो है दूसरे प्लेसेस पे। तो ऑब्वियस है कि जब NAAC Grade अच्छा होगा तो वहाँ पर ये हम मान सकते हैं कि वहाँ की जो लेबोरेटरीज हैं उनकी फैसिलिटी अच्छी होगी, वहाँ पर स्टूडेंट्स के लिए जो आ, एक एजुकेशन एनवायरनमेंट है वो वहाँ उसको मिलेगा।
जी सर।
क्योंकि आ, हम NAAC में ये भी हम देखते हैं कि वहाँ पर किस तरीके का एनवायरनमेंट है, है ना, एनर्जी, चाहे एनर्जी कंजर्वेशन का है, ये सारे फैक्टर्स उसमें ग्रीन कैंपस का है।
जी सर।
तो ऑब्वियस है कि जो भी NAAC NAAC पीयर टीम आती है और फिर जो हमारा एसएसआर सबमिट होता है किसी भी कॉलेज का, किसी भी यूनिवर्सिटी का, किसी भी शैक्षणिक संस्थान का, तो वो इस तरीके से करते हैं कि Grade अगर अच्छा हुआ तो वहाँ पर ये एश्योर हो जाता है कि ये सारी फैसिलिटीज़ वहाँ पर होंगी और स्टूडेंट वहाँ पर इन सब चीज़ों से benefit होगा।
जी। हाँ सर, जैसे एक सवाल ये है कि जो NAAC की टीम आती है ये कितने समय में आती है और इसका जो Grade होता है वो कितने समय तक लिमिटेड रहता है, ऐसा कुछ होता है?
हाँ, एक्चुअली क्या है कि जो NAAC है वो विद इन फाइव ईयर्स, फाइव ईयर्स का स्लॉट होता है। जैसा हमने कहा कि सपोज़ कोई भी कॉलेज अपना NAAC कराना चाहता है, NAAC कराने से पहले उसके पास एक annual quality assurance report A Q A R, वो ये मंथ ईयरली होती है।
जी। ji sir.
ईयरली बेसिस पे इन सारे क्राइटेरियाज को लेकर के ऑलमोस्ट सेम फॉर्मेट रहता है। वो आप उस ए क्यू आर को रिपोर्ट करेंगे, फाइव जो आपके ए क्यू आर जब रेडी हो जाते हैं तभी आप नेक्स्ट स्टेप जो है that is institutional information quality assurance, that is called I I Q A.
जी सर।
I I Q A जब हमारा सबमिट हो जाता है, आई आई क्यू में भी जैसे ए क्यू आर हो गया, नेक्स्ट स्टेप आपका आई आई क्यू ए हो गया। अब आई आई क्यू ए में मैक्सिमम इंफॉर्मेशन मांग ली जाती है कि आप yes you are ready for the NAAC.
Ji sir.
और फिर आई आई क्यू के सबमिट होने के बाद within forty five days you have to submit the S S R report, self study report.
Ji.
Self study report के बाद फिर होता है data validation and verification, D V V जिसे कहते हैं। यानी जो एस एस आर में हमने प्रूफ दिए हैं, सपोज मुझे कोई फेलोशिप मिली है, हम वहाँ पे काउंट कर रहा है कि ये फला फैकल्टी को ये मिला है, लेकिन उसका हमको प्रूफ भी देना है, और प्रूफ जो एक्सपर्ट होते हैं NAAC के, वो उस डाटा को चेक करते हैं एस एस आर को, और उसके बाद हो सकता है कि वो डाटा सब एक्यूरेट हो गया, तो वो क्या करते हैं कि फिर ठीक है, अच्छा आपका ओके हो गया, और फिर वो NAAC NAAC को बोल देते हैं कि ये NAAC के जो वो है, आ, मतलब कंसर्न पर्सन रहते हैं कि हाँ भाई ये डाटा ओके है, ये ये यूनिवर्सिटी आपकी जो है वो NAAC के लिए इंस्पेक्शन के लिए रेडी है। तब वो नेक्स्ट एक्सपर्ट की टीम डिसाइड होती है। तो मुझे लगता है विद इन वन एंड हाफ और टू मंथ्स में जो है वो NAAC की टीम आ जाती है। और इसमें जो है उसके बाद जब आपको Grade मिल जाता है, क्योंकि उनकी जो टीम आती है, मेरा टू थाउजेंड फिफ्टीन का जो एक्सपीरियंस है वो डे टू डे की एनालिसिस करते हैं, वो जो एक्सपर्ट होते हैं डेली जो जितने सेवन हंड्रेड पॉइंट्स हैं मैं बता रहा हूँ, हर एक पॉइंट्स को वो कवर करते हैं, हर एक डिपार्टमेंट जाते हैं, फिर सबके प्रेजेंटेशन देखते हैं, उससे असेसमेंट होता है।
जी। जी।
तो वो क्या करते हैं कि जैसे ही वो NAAC आपने बेंगलोर रिपोर्ट सबमिट किया, और मुझे लगता है कि वेरी सून वो यूनिवर्सिटी या फिर कॉलेज या कोई शैक्षणिक संस्थान उस Grade को पा लेता है। तो बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, लेकिन उस Grade की जो वैलिडिटी है वो फाइव ईयर्स।
फाइव ईयर्स की वैलिडिटी रहती है।
तो फाइव ईयर्स के बाद फिर अगेन आपको वही सेम प्रोसीजर पे जाना होता है।
सो इसका जो खर्चा होता है वो यूनिवर्सिटी बियर करती है या फिर जो जैसे बताया आपने NAAC है वही करती है?
नहीं, जो भी प्रोसीजर है वो सब, सपोज आई आई क्यू आपने सबमिट किया उसकी फ़ीस है, एस एस आर आपने सबमिट किया उसकी फ़ीस है, ये सारे जितने भी एक्सपेंडिचर हैं that will be govern by the particular expenditure.
जी। Institution. Okay okay. तो सर जैसे जब कोई इंस्टीट्यूशन NAAC की प्रिपरेशन कर रहा होता है या NAAC के असेसमेंट की प्रिपरेशन कर रहा होता है तो उसके पास क्या क्या चैलेंजेस आते हैं?
देखिए, अगर हम कॉलेज यूनिवर्सिटी लेवल पे बात करें, हमारे पास क्या होता है कि एक तो डाटा बहुत ज़्यादा, क्योंकि फाइव इयर्स का डाटा आपको इकट्ठा करना होता है, और वो क्या होता है कि सपोज जैसे फैकल्टी कोई भी आ, उसने पेपर पब्लिश किया और फिर कुछ दिनों बाद वो पेपर ना तो डिपार्टमेंट पे है, ना वो कहीं पर डीन ऑफिस में है, ना कहीं जैसे आई क्यू ए सी होता है, हर एक डिपार्टमेंट, हर हर एक यूनिवर्सिटी का, हर एक कॉलेज का एक अपना आई क्यू ए सी होता है।
जी सर।
आई क्यू ए सी ही NAAC के लिए पूरे प्रोसेस के लिए जो है रेस्पॉन्सिबल होता है, तो आई क्यू ए सी में वो डाटा नहीं दिया जाता है। इस तरीके से हर्डल्स बहुत सारे होते हैं, लेकिन एक ये जो काम है NAAC का, ये किसी इंडिविजुअल I Q A C director या असिस्टेंट डायरेक्टर I Q A C का नहीं रहता है। ये पूरी, क्योंकि इसमें हर चीज़, हर students, teaching, non teaching staff सभी जो है उसमें इन्वॉल्वमेंट होना चाहिए।
जी सर।
जो लैकुना जो हमें दिखता है, जो बहुत बड़ा जो ड्राबैक है वो ये है कि हम प्रॉपर मैनेजमेंट नहीं हो पाता है डॉक्यूमेंटेशन का, प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन नहीं हो पाता है। और उसकी वजह से क्या होता है कि जब हम लोग सपोज जैसे अवार्ड किसी फैकल्टी को मिला, हमने कहा आप उसको अवार्ड, अब अवार्ड में एक आता है कि उसमें पैन कार्ड भी मांगते हैं।
जी सर।
पैन कार्ड इसलिए मांगते हो सकता है आपको ऑनरेरियम फेलोशिप मिली हो, तो जब अगर फैकल्टी से पैन कार्ड मांगो तो फैकल्टी वाले वाह मुझे पैन कार्ड की क्या जरूरत है, नहीं चाहिए हमको, हमारा वहाँ से हटा दीजिए, तो वहाँ से वो डाटा भी हटाना पड़ता है कभी कभी। पेपर जो होते हैं, पेपर क्योंकि आ, पूरी यूनिवर्सिटी का है, पूरे कॉलेज के पेपर्स होते हैं, उसमें आर्ट्स, साइंस, कॉमर्स सारे स्ट्रीम्स के पेपर होते हैं, तो जो पेपर की जो इन्फॉर्मेशन होती है वो प्रॉपर नहीं दी जाती है।
जी सर।
तो वहाँ पर क्या होता है कि क्योंकि वो जो डाटा का जो जो रिसर्च पब्लिकेशन का जो डाटा होता है वो थर्ड पार्टी से वेरीफाई किया जाता है। तो थर्ड पार्टी आपको अगर I S S N number, उसका D O I number proper, आपका वॉल्यूम नंबर अगर वो प्रॉपर नहीं रहेगा तो वो आपके पेपर्स काउंट नहीं होंगे, जो कि बहुत अच्छा मार्क्स रहता है।
जी।
स्टूडेंट्स जो फीडबैक होता है वो जनरली बहुत कम मिल पाता है। बहुत सारे फैक्टर्स हैं जहाँ पर फेसेस करने पड़ते हैं, लेकिन किसी भी कॉलेज, किसी भी यूनिवर्सिटी या किसी शैक्षणिक संस्थान को अगर स्टार्टिंग से ही जो है वो अपना डॉक्यूमेंटेशन प्रॉपर करे, जैसे सपोज मैंने कोई इवेंट किया उसका प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन पूरी रिपोर्ट रहे तो that will be counted for NAAC.
जी।
उसमें जियो टैग फोटोग्राफ होनी चाहिए। आजकल तो सब टेक्निकल आ गई चीज़ें आ गई हैं, आप उसमें कोई भी फोटो, सिंपल फोटोग्राफ नहीं चलेगा। जियो टैग किया हो जिसमें लैटिट्यूड, लॉन्गिट्यूड, लोकेशन दी रहती है, टाइमिंग दी रहती है, वो पता चलता है कि हाँ यस आपने सच में जो है इस तरीके से ये कोई प्रोग्राम किया था।
मतलब पूरी सब पूरे सबूत मांगता है NAAC.
यस, NAAC में कोई भी चीज़ नहीं छूटती है, क्योंकि मैं अभी हम तो लोग तो एसएसआर में भी सबमिट किए हम लोग, तो बड़ा एक चैलेंजिंग टास्क है ये।
जी।
और इसमें अगर पूरी यूनिवर्सिटी, पूरा विश्वविद्यालय या फिर सारा कोई भी कोई किसी कॉलेज है, वहाँ के सारे टीचर्स अगर इन्वॉल्व हो जाएं तो ये इम्पॉसिबल नहीं होता है। लेकिन प्रॉपर सपोज कोई कॉलेज अगर कराना चाहता है तो उसको right from the beginning five years before उसको प्लानिंग करनी पड़ती है कि हमको NAAC में जाना है, और वो वो एक लॉन्ग विजन होना चाहिए। शॉर्ट टर्म विजन के साथ NAAC जो है शायद दिक्कत दिक्कत कर सकता है उस पर्टिकुलर कॉलेज के लिए, यूनिवर्सिटी के लिए।
जी सर। सर अभी हमारी जो बातें हुई उस बातें में बार बार आप एसएसआर का जिक्र कर रहे हैं, तो सर ये एसएसआर क्या है?
एसएसआर सेल्फ स्टडी रिपोर्ट है। आप एसएसआर सपोज हमने सबमिट कर दिया, इट मीन्स सेवेंटी परसेंट जो है हमने NAAC का जो पार्ट है वो कंप्लीट कर लिया।
जी।
अब एसएसआर वो थर्ड एसएसआर के बाद फिर जो है डीबीवी होता है, data validation and verification, DVV. आपको उस डाटा को वेरीफाई, कौन सा डाटा जो हमने एसएसआर में सबमिट किया है, अब वो हमारा डीबीवी में जाएगा। डीबीवी में वो बताएगा कि यस ये डाटा बिल्कुल एक्यूरेट है या इसमें कुछ प्रॉब्लम्स है। तो हो सकता है कि वो NAAC वाले जो है कंसर्न कॉलेज को, कंसर्न यूनिवर्सिटी को अप्रोच करें कि आपको ये डाटा आपको यहाँ पर इंप्रूव करना है।
जी सर।
सेल्फ स्टडी रिपोर्ट सपोज मेरे डिपार्टमेंट का है, तो वो डिपार्टमेंटल वाइज और उसमें भी सेक्शन होते हैं, सारे सारी चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं। सपोज जैसे सब एक डिपार्टमेंट में दस फैकल्टी है, तो दस फैकल्टी ने कितना पेपर पब्लिश किया, दस फैकल्टी ने कितने कितने बुक चैप्टर लिखे, दस फैकल्टी ने कितने अवार्ड्स, दस फैकल्टी के कितने पेटेंट्स हैं, दस फैकल्टी को कितना रिसर्च फंड्स मिला, दस फैकल्टी को कितना कंसल्टेंसी मिली, तो वो कंपाइल्ड डाटा होकर के जो है वो जाता है स्कूल वाइज।
हम्म।
जैसे सपोज हमारे गढ़वाल यूनिवर्सिटी में ग्यारह स्कूल हैं, तो ग्यारह स्कूल में जितने डिपार्टमेंट्स हैं उन सबका डाटा जाता है।
जी सर।
तो इसलिए ये हर एक डिपार्टमेंट का, चाहे वो कॉन्स्ट्रक्शन मेंटेनेंस है, चाहे एग्जामिनेशन सेक्शन है, चाहे हमारा आ, हमारा कंप्यूटर डिवीजन है, ये सारी चीज़ें हैं। चाहे हमारे स्मार्ट क्लासेस हैं उनके बारे में इंफॉर्मेशन मांगी जाती है, आपकी लेबोरेटरी है उसकी फैसिलिटीज़ क्या है आपके पास, वो सारा मांगा जाता है। तो ये फैक्टर्स बहुत सारे हैं, इसीलिए हम कहते हैं कि ये एक सिंगल पर्सन या किसी पर्टिकुलर तीन चार लोगों का काम नहीं होता, इसमें बहुत एक इन्वॉल्वमेंट होता है पूरे मास का, जिसमें जो भी उस पर्टिकुलर संस्था से जुड़े हुए हैं।
जी सर। तो सर जैसे अभी आपने एसएसआर रिपोर्ट के बारे में बात की, तो अगर हमें एसएसआर रिपोर्ट में वो सभी बातें जो भी हम लिख रहे हैं उसमें जो भी हम सबमिट कर रहे हैं, तो अगर उसका प्रूफ नहीं होगा तो फिर वो एक्सेप्ट नहीं होगी,
नो, वो बिल्कुल एक्सेप्ट नहीं होगा, क्योंकि वो काउंट होगा ही नहीं आपका।
उसके मार्क्स कटेंगे।
यस, मार्क्स इसीलिए जैसे एक प्रॉब्लम क्या होती है कि डॉक्यूमेंटेशन जो है, जैसे आपने देखा होगा कि बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ बहुत अच्छा परफॉर्म कर रही है, चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी है, एडवोकेट यूनिवर्सिटी, उनको सबको ए प्लस प्लस मिला है।
जी सर।
और कुछ प्राइवेट कॉलेजेस भी हैं, वो ए, ए आ, वो भी जो है ए प्लस प्लस कभी कभी ले आते हैं, ए ले आते हैं। उनका जो मेन रीज़न ये है कि उनका जो डॉक्यूमेंटेशन होता है वो बहुत क्लियर होता है। आपको फटा सपोज किसी ने एमओयू किया, एमओयू में कॉपी उसकी है ही नहीं, किस डेट का है, पर्पज़ क्या है, उसका आउटकम क्या था उस उसका, तो डॉक्यूमेंटेशन बहुत बड़ा रोल प्ले करता है इन सब चीज़ों में।
जी सर।
और वहाँ पर क्या होता है कि कहीं पर जब फैकल्टी इस तरीके से डॉक्यूमेंट्स नहीं देती है या फिर आधे अधूरे डॉक्यूमेंट देती है, तो ऑब्वियस है कि फिर वो जब एक रिपोर्ट बनती है, रिपोर्ट में तो मेंशन हो जाता है, लेकिन वहाँ पर वो क्लिक करेंगे, वो देखेंगे ये डॉक्यूमेंट तो है ही नहीं, तो वो ऑब्वियस मार्क्स कटेगा, मार्क्स कटेगा तो वो पूरी ग्रेडिंग पे अफेक्ट करेगा वो।
सर जैसे कोई इंस्टीट्यूशन है वो जन वो जो NAAC की जो एक्रेडिटेशन है वो कराना चाहता है तो क्या प्रोसेस होता है उसका?
हाँ, इसमें जैसा मैंने बताया कि NAAC NAAC पर जाकर के उसको अपना रजिस्ट्रेशन करना है सबसे पहले, फिर उसकी जो ए क्यू आर है, फाइव ए क्यू आर है, वो उसको सबमिट करना है।
जी।
फाइव ए क्यू आर सबमिट करने के बाद उसमें एनुअल रिपोर्ट्स रहती है, हर एक उसकी ईयर के एनुअल रिपोर्ट्स भी रहेंगी, वो भी काउंट होती है वहाँ पर। फिर आप उसमें आई ए क्यू ए सबमिट करेंगे, I A Q A then S S R, then आप जो है वेट करेंगे डी वी बी का। डी वी बी जब आपका हो जाएगा तो आपको बताया जाएगा कि यस आपका सब कुछ करेक्ट है, ये आपको ये प्रॉब्लम्स है, ये आपकी मिस्टेक्स हैं, आप उनको इम्प्रूव कर लीजिए। फिर वो NAAC की टीम जो आती है, ये एक पूरा प्रोसीजर है।
जी सर। अ, सर जैसे जो कॉलेज NAAC के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो एज ए जनरल आप क्या एडवाइस देंगे उनको?
मेरा एडवाइस ये है कि बहुत इसमें लॉन्ग विजन की आवश्यकता है, क्योंकि फाइव इयर्स का डाटा आपको कंपाइल करना रहता है और जो भी डायरेक्टर I Q A C रहते हैं वो कि केवल ये नहीं कि सपोज़ हर एक टीचर अपने इस बात को समझे, हर एक डिपार्टमेंट इस बात को समझे, हर एक सेक्शन जो है वो इस बात को समझे कि हमें NAAC NAAC में जाना है आज से पाँच साल बाद।
जी सर।
और सपोज जैसे सपोज मैंने कोई कॉन्फ्रेंस अटेंड किया की, उसका प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन प्रूफ के साथ हमको अगर हम आई क्यू ए सी, जो हर एक कॉलेज में एक आई क्यू ए सी होता है, Internal quality assurance cell, वो डिसाइड करता है, वही सारी चीज़ों को कंपाइल करता है।
जी sir.
तो आई क्यू ए सी को अगर हम प्रॉपर डाटा देते रहें, सपोज कोई भी फैकल्टी है उसको कोई प्रोजेक्ट मिला, उस प्रोजेक्ट की कॉपी डॉक्यूमेंट के साथ अगर हमने वहाँ सबमिट कर दी है आई क्यू ए सी में, तो डॉक्यूमेंट के पास आई क्यू ए सी में रिकॉर्ड हो गया, एक डिपार्टमेंट में कॉपी रख ली, तो वो क्या होता है कि कल को जब NAAC पी टीम आएगी तो वो देखेगी सब डाटा, तो वो बार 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 रिकॉल करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपको डाटा का कंपाइलेशन पहले से होता रहा है।
जी।
तो हम लोग क्या करते हैं कि एनुअल रिपोर्ट्स या फिर जो है ए क्यू ए आर जो है, वो जब बनाते हैं तो ठीक है अभी भर दिया उसके बाद देखा जाएगा, तो बाद के बाद में बाद में फिर वो चीज़ें फिर वो शायद मिसमैच होती चली जाती है, फिर वो कंपाइल होने में बहुत टाइम लगता है।
जी। हम्म,
तो इस तरीके से कहा जाता है कि किसी भी कॉलेज को, किसी भी संस्थान को अगर NAAC में जाना है तो उसको प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन होना बहुत ज़रूरी है। फाइव इयर्स बिफोर आपकी प्लानिंग होनी है, क्योंकि आपको पाँच साल बाद आपको जाना रहता है। तो इस तरीके से आजकल तो बड़ा एकदम कंपलसरी कर दिया है कि अगर आपको यूजीसी से मान्यता लेनी है तो आपको NAAC में जाना ही होगा।
जी सर। तो sir in short we can say that कि documentation is necessary for NAAC.
Document, yes yes absolutely right.
Sir जैसे अभी हमारे यूनिवर्सिटी में भी एसएसआर रिपोर्ट सबमिट हुई है और आप उसके महत्वपूर्ण हिस्सा रहे, तो सर क्या अपॉर्चुनिटीज़ थी, क्या टास्क थे, कैसा रहा, कैसा था वो टास्क?
देखिए मुझे लगता है कि जब हम लोगों ने कहा कि अब NAAC में जाना है और हम इसकी तैयारियां शुरू हुई, तो उसमें हमने सेवन क्राइटेरियाज के जो एक टीम बनाई गई Honourable vice chancellor madam के द्वारा, और फिर उन्होंने पूरा एक टीम के साथ जो टीम टीम के कन्वेनर हैं उन्होंने अपने अपने क्राइटेरिया में काम किया।
जी। जी sir. जी।
सपोज स्टूडेंट सपोर्ट है तो स्टूडेंट सपोर्ट में हमने किस तरह की डीएसडब्ल्यू का सपोर्ट क्या है, एनसीसी, एनएसएस, स्पोर्ट्स का क्या है, हैं, हर एक सेक्शन का इसमें रोल रहता है। तो उसमें स्टूडेंट सपोर्ट में है, फिर रिसर्च में है, फिर इनोवेशन में है किस तरीके से क्या हुआ है, फिर इंफ्रास्ट्रक्चर किस तरीके से डेवलप हुआ। अभी आप देख रहे हैं कि जो हॉस्टल बना है, गर्ल्स हॉस्टल जो बना है, इसमें भी ऑब्वियस है कि इतनी 120 सीट्स का गर्ल्स हॉस्टल एक benefit है ये।
जी सर, जी सर, जी।
तो कहने का मतलब ये हुआ कि हम हर एक जो सेवन क्राइटेरिया हैं जिन पे हम बार बार फोकस कर रहे हैं उन पर ही हम लोग वर्कआउट करते हैं, जो टीम वर्कआउट करती है। और फिर वो डाटा फिर हमारे जो है जो एक्सपर्ट हैं, जो हमारे यहाँ के former vice chancellor Himalaya university के प्रोफेसर जेपी पचौरी सर, उनका सुपरविजन और गाइडेंस रहा।
जी।
उन्होंने तीन चार दिन तक रिगरस जिसे कहा जाए कि मीटिंग की, हर एक से जो क्राइटेरिया उसका इंटरव्यू लिया, उनसे पूछा कि आपने किस तरीके से, और फिर सजेशंस दिए कि आप यहाँ पर इस तरीके से इस डाटा को आप प्रेजेंट कीजिए, इस तरीके से इस डाटा को प्रेजेंट कीजिए। टाइम लगता है थोड़ा सा, जैसे आप सपोज हम एक स्मार्ट क्लासेस है, स्मार्ट क्लासेस हमारा गढ़वाल यूनिवर्सिटी इसमें चार कैंपस है, पौड़ी, टेहरी, श्रीनगर और चौरास कैंपस है।
जी। जी।
अब इसमें स्मार्ट क्लासेस के हर एक डिपार्टमेंट के स्मार्ट क्लास का फोटोग्राफ विद जियो टैग, तो इस तरीके से आपके पास सारी रहनी चाहिए। लेबोरेटरी फैसिलिटीज आपके पास क्या है, तो वो एक जियो टैग फोटोग्राफ रहना चाहिए। तो एक टास्क है, लेकिन एक एक कोऑर्डिनेशन रहा है पूरी टीम का, और फिर सभी ने अपना बेस्ट बेस्ट दिया, तो शायद हम लोग जो है बड़े अच्छे से एस एस आर सबमिट कर पाए।
तो फाइनली एसएसआर सबमिट हो चुका है।
यस, फाइनल सबमिट हो चुका।
जी सर। तो साथियों, आज हमने काफ़ी एक लंबी चर्चा करी और NAAC के जो पूरे पहलू हैं उस पर बात करी। तो जब कभी कोई आपसे पूछेगा कि NAAC kya hota hai तो आप अच्छे से बता पाएंगे, और ये इसलिए बता पाएंगे क्योंकि हमारे साथ जो डॉक्टर आलोक गौतम सर, सर थे, उन्होंने काफ़ी हमारी हेल्प करी और काफ़ी जो हमारे कॉन्सेप्ट थे वो क्लियर करे। और कुछ सवाल मेरे पहले से ही बने हुए थे और कुछ सवाल मैंने बीच में बनाए, क्योंकि एक जो आपका इंटरेस्ट होता है, जो आपका जो एक वो मन करता है कि हाँ यार ये भी पूछ लें कि ये क्या होता है वो क्या होता है करके। तो sir thank you so much, आपने आ, सारी बातों को क्लियर किया, अच्छे से हमको बताया और कहीं ना कहीं जो ये स्टूडेंट है, व्यूअर है, उनको हेल्प करेगा NAAC के बारे में जान आ, के जानने के लिए। और मैं पुनः सर आपका धन्यवाद करता हूं कि आपने अपना कीमती समय दिया। तो साथियों, सर थे हमारे साथ डॉक्टर आलोक गौतम सर, जो सीनियर असिस्टेंट प्रोफेसर हैं डिपार्टमेंट ऑफ फिजिक्स में और असिस्टेंट डायरेक्टर भी हैं I Q A C cell के। So thank you so much sir, और मुझे आशा है कि आप लगातार ऐसे ही हमारे साथ बने रहेंगे। और साथियों, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद कि आप लगातार हमें सपोर्ट करते रहते हैं। Thank you so much, नमस्कार।
Thank you, thank you everyone.